दोस्तों, आज की रेसिपी है हरी सब्जियों के पकौड़े। बहुत ही स्वादिष्ट पकौड़े, क्रिस्पी भी क्रंची भी। आइए फिर बनाना शुरू करते हैं। प्रिय दर्शकों, Mamta kitchen recipe में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, इस समय लॉकडाउन चल रहा है, सभी दुकानें मार्केट बंद चल रही हैं, रेस्टोरेंट भी बंद चल रहे हैं। आप लोगों का खाने का बहुत मन कर रहा है पकौड़े वगैरह, तो आप घर पे बनाइए, अपने हाथों से बना के खाइए। अपने हाथों से नुकसानदेह भी नहीं रहता, स्वास्थ्य के लिए बढ़िया रहता है। आइए पकौड़े बनाते हैं हरी सब्जियों के। सबसे पहले हरी सब्जियों को बारीक काट लेंगे। हरी सब्जियों शरीर के लिए लाभदायक होता है, स्वास्थ्य के लिए बढ़िया रहता है। आप हरी सब्जियों को ज़्यादा सेवन करिए। ये देखिए, हमने इस तरीके बारीक काट लिया है सभी सब्जियां। अगर आपको कोई और सब्जी भी पसंद है तो और भी सब्जियां डाल सकते हैं। आइए सबसे पहले एक बर्तन लेंगे। अब इसमें कटी हुई गाजर डालेंगे, पत्ते गोभी डाल देंगे, बीन्स डालेंगे, प्याज डाल देंगे, हरा धनिया डालेंगे, अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे, 1 कप बेसन डालेंगे। बेसन कम ज़्यादा हो जाए। 1 चम्मच चावल के आटे डाल देंगे, 1 चम्मच लाल तीखी मिर्च डालेंगे। आप मिर्च कम ज़्यादा कर सकते हैं, जैसे आपको पसंद हो उस तरीके आप मिर्च डालिए। आधा चम्मच नमक डालेंगे, नमक स्वाद अनुसार डालेंगे। अब इन सभी को अच्छी तरीके मिलाएंगे हथेलियों से। अब इनमें पानी डालेंगे। अच्छी तरीके हमने मिला लिया है। थोड़ा पानी डालेंगे। अगर पानी ज़्यादा हो जाए तो बेसन और ऐड कर दीजिए। ये देखिए, अच्छी तरीके हमने मिला लिया है। आइए इनको छानते हैं, फ्राई करते हैं। पैन में ऑयल डालेंगे 1 सेंटीमीटर तक।
हथेलियों में इस तरीके पकौड़े के आकार देंगे। आप चम्मच से भी बना सकते हैं, हम हथेलियों से बना रहे हैं। ऑयल काफ़ी गर्म हो चुका है, मीडियम फ्लेम में बनाएंगे। ये देखिए कितना बढ़िया पकौड़े बन रहे हैं। ये जितना दिखने में अच्छे दिख रहे हैं उससे कई गुना खाने में इसका टेस्ट है दोस्तों। इस रेसिपी को आप ज़रूर से ज़रूर बनाइए। अब इनको पलटेंगे, दोनों तरफ बढ़िया से इस तरीके फ्राई करेंगे ताकि अंदर तक क्रिस्पी और क्रंची बने। ये देखिए पकौड़े बन गए। अब इनको निकाल लेते हैं। इसी तरीके से भी पकौड़े बना लेंगे। इसे आप चाय के साथ सर्व करिए या चटनी के साथ सर्व करिए, जैसे आपको पसंद हो उस तरीके आप सर्व करिए। अगर कोई सुझाव हो कमेंट बॉक्स में बताइए, कोई गलतियां हो माफ़ करिए। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बेल आइकन दबाना ना भूलिए ताकि हर वीडियो आप तक आसानी से पहुंचे। धन्यवाद।